aaj ki charchaa में आपका स्वागत है। जहां मैडम इतनी एरोगेंट और इतना ज़्यादा एटीट्यूड वाली हैं, वहां जनाब भी कुछ कम नहीं है। अब देखिए, अब जब से ये चला है, झलक का दौर चला है, तब से मैडम जो जब देखो जब वहाँ सेट पे पहुँच जाती हैं और किसी न किसी बहाने वहाँ पे सेट पर लगभग 40 से 45 किलोमीटर दूर जो इनका फिल्मिस्तान स्टूडियो है, वहाँ जो अभी छः महीने का भी बच्चा नहीं हुआ है, उसको भी साथ में लेकर जाती हैं वहाँ पर। क्या इससे पहले भी वो अजूनी और इन सब के सेट पे जाती थी? कोई रेगुलरिटी वहाँ पर बिल्कुल नहीं थी। और यहाँ तो देखने वाली बात यह है कि यहाँ पर वो लगातार वो जा रही हैं और उसका क्या रीज़न है, उसके ज़रिए उनको एक तो ब्लॉग बनाने को मिलता है, साथ साथ जो है वो लाइव रहती हैं इस सब में और अपने जो रिलेशंस हैं ये सब हैं वो सब भी यूज़ करने की कोशिश करती हैं। बिरयानी भी उसी का एक नतीजा है। अब आप ही बताइए, एक आदमी काम पर जाता है, हम सब लोग ही काम पर जाते हैं, तो जो लोग काम पर जाते हैं क्या उनकी बीवियां इसी तरीके से उनके जो जॉब का जो प्रोफाइल है या जहाँ पे जो प्लेस है वहाँ पर जो पहुँच जाती हैं, क्या इसी इतनी फ्रिक्वेंटली पहुँच जाती हैं? रेयरली ऐसा होता है कि फैमिली मेम्बर्स आपके जॉब के प्लेस को देखने जाएं या वहाँ पर लगातार विजिट करें। इतना तो बिजनेस फैमिलीज़ जो होती हैं उनमें भी नहीं होता है। और मैडम समझती हैं कि इस तरह से वो जो है लाइव बनी रहेंगी और लाइव बने रहने से उनको फ़ायदा होगा कि उनकी जो वोटिंग है और ये सब में इफ़ेक्ट आएगा। इवन then वो उनका कहना ये है कि या उनका समझना ये है कि जजमेंट में भी वो फ़र्क डाल सकती हैं। एक तो पहले ही जज बन जाती हैं, जब भी कोई प्रोग्राम हो या कुछ भी हो तो पहली जजमेंट पास करना शुरू कर देते हैं। वो बात दूसरी है कि जैसे ही ये फर्स्ट लोएस्ट स्कोर वाला डांस शो हुआ उनका, तो उसके बाद में उनकी भी पूरी तरह से हवा निकल गई और अब वो भी थोड़ा सा अब लाइन पर आकर और एक लिमिट में ही ये सब चीज़ें बोलती हैं। अब जो ये नया गुरूर और नया घमंड उनका चला है ना कि उनके जाने से वहाँ पे कुछ फ़र्क पड़ेगा, जजमेंट पे, इन सब चीज़ों पे फ़र्क पड़ेगा, तो ये भी अब जल्दी ही इनका टूट जाना है, क्योंकि जजेस जो है ना वो बायस्ड नहीं है। नंबरिंग तो पूरी तरह से जो परफॉर्मेंस बेस्ड होगी। हाँ, वोटिंग पे थोड़ा सा फ़र्क पड़ सकता है क्योंकि जो ब्लॉगर्स हैं उनका एक अपना व्यूअर होता है और वो व्यूअर जो है वो इतना कमिटेड होता है कि वो नॉर्मली उसी को वोट करता है, चाहे वो कैसा भी हो। तो सोशल मीडिया का कुछ तो फ़ायदा होता है, ये तो बात है। तो इसी की वजह से हो सकता है इनको इस चीज़ का कुछ फ़ायदा होगा और इसीलिए ये लगातार जो व्लॉग्स हैं ना वो दोनों के लगातार व्लॉग्स पे व्लॉग्स आ रहे हैं, चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन व्लॉग्स रेगुलर हैं। जबकि देखा जाए तो आज की डेट में उनकी बिजनेस जो है ना पहले से ज़्यादा है, इवन then उनके व्लॉग्स जो है ना रेगुलर हैं। जैसा कि हमने पिछले पॉडकास्टों में कहा था कि जो हेयर है वो इनकी लुक में और डांस परफॉर्मेंस पे फ़र्क डाल रहे हैं। तो अब जन आपको ख्याल आया कि कलर जो है चेंज कर देते हैं हेयर का, जबकि देखा जाए तो उनको हेयर कट की भी ज़रूरत थी, लेकिन उन्होंने इस बार ये हेयर कट नहीं करवाया कि गोविंदा का गाना है। गोविंदा कौन सा इतने बड़े बड़े हेयर लेकर वहाँ पे डांस किया करता था, जो आप ये कह रहे हैं कि गोविंदा का गाना। गोविंदा के तो बड़े सुलझे हुए और एक लेवल के छोटे छोटे हेयर हुआ करते थे। डांस के मामले में तो गोविंदा का कोई जवाब ही नहीं। मतलब ये कह कह सकते हैं कि फ़िल्म इंडस्ट्री में जो अच्छे डांसर्स हीरो हुए हैं, वो उनमें से एक हैं। और उनकी डांस स्टाइल की तो सब जगह तारीफ़ की जाती है। मतलब इवन then उनका डांस कोई इतना नहीं होता कि वो इधर से उधर कूदेंगे, भागेंगे, ये करेंगे, बहुत लटके झटके दिखा लेंगे। बड़ा सोबर तरीके से वो खड़े खड़े भी बड़े अच्छे अच्छे स्टेप्स क्रिएट करते थे। चलिए जनाब की जो याददाश्त है ना, उसकी भी थोड़ा तारीफ़ कर लेते हैं। जनाब याद करके बता रहे हैं कि आज 25 नवंबर है और 25 नवंबर को क्या हुआ था वो याद करके बताते हैं कि वो प्रेगनेंसी टेस्ट हुआ था और उसी दिन कंफर्म हुआ था और उसके बाद में ये आ गए। जिन जनाब को मैडम का बर्थडे याद नहीं रहता, उन्हें ये याद है कि प्रेगनेंसी टेस्ट की डेट क्या थी। मानना पड़ेगा कि मैडम आजकल जो पंजीरी और फलाना फलाना जो खिला रही हैं ना तो कहीं ना कहीं <laughs> याददाश्त वापस आ रही है। वो बात दूसरी है कि मैडम का ही बर्थडे जो इस इम्पोर्टेंट है उनके लिए, उनको भूल जाते हैं, उसके बाद में फिर वो सेलिब्रेशन का करते हैं। इतने सालों बाद में, इतने सालों बाद में, इतने फेम और ये सब जो भी चल रहा था इनका, उसके बाद में कोई इनको व्यूवर मिला जिसने कि मैडम के ऊपर एक पोएम सुना दी, एक पोएम बनाकर सुना दी। और उसके बाद में तो बस गदगद हो गए, मैडम भी गदगद हो गई और जनाब भी गदगद हो गए। नहीं नहीं, मैंने मैंने इससे पहले, नहीं, मैंने इससे पहले कोई सुना ही नहीं, इतना अच्छा मैंने कभी नहीं सुना। और मैडम मैडम तो मतलब सीधे सीधे माधुरी मैडम के पास पहुँच गई कि माधुरी से जो तरीका था फ़र्स्ट टाइम मिलने का और उनकी तारीफ़ करने का, वही तरीका जो है ना उन्होंने अख्तियार किया। यानी मैडम जो है मतलब माधुरी मैम कहाँ और आप कहाँ, और उसके बाद में आप ये पोएम और इन सब की बात कर रही हैं, आप अपनी क्रिएटिविटी कहाँ कहाँ दिखाती हैं, ये किसी से छुपा हुआ तो है ही नहीं। और उस क्रिएटिविटी के पीछे क्या होता है वो सबको पता है। अब देखिए मैडम ने जुम्मा लिया है कि 20 किलो बिरयानी बनाकर वहाँ सेट पे भेजेंगी, क्योंकि इसका भी आइडिया उन्हें जो है ना फ़राह मैडम से आया था, जो फ़राह मैडम जो है काफ़ी सारी बिरयानी और ये सब बना के एक बार लेकर आई थी। लेकिन उनका क्या है, वो हिपोक्रेट या कुछ चीज़ें छुपाती नहीं हैं। जब सब लोगों ने तारीफ़ करी तो उन्होंने बता दिया कि ये जो बिरयानी है ये मेरे कुक ने बनाई है और उसने इतनी अच्छी बिरयानी बनाई है और वो इतना अच्छा खाना बनाता है। और सब लोगों ने इसकी तारीफ़ भी की थी कि वो कई बार ऐसा हुआ है कि मैडम के घर पे यानी कि फ़राह मैडम के घर पे भी पार्टी वार्टी हुई है तो सब लोगों ने इस बात का भी अप्रिशिएट किया है उनके कुक की प्रिपरेशन के। तो उसी से इंस्पायर होकर मैडम ने सोचा कि चलो अब सब में बात हो रही है तो ये बिरयानी बना के कुछ इंस्पायर किया जाए, कुछ फेवर किया जाए। तो उसके लिए जो मैडम जो है ना बिरयानी बनाने का आइडिया आया और बिरयानी बनाना शुरू कर दिया। अब बिरयानी घर पर ट्वेंटी के जीज़ बनना जस्ट टू मतलब इम्पॉसिबल तो नहीं कहता मैं, पर इनके लेवल की बात करें तो बहुत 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 मुश्किल है। ख़ास तौर से जो वेसल्स जो घर पे रहते हैं, बीस किलो का मतलब ही नहीं होता कि बीस किलो तो काफ़ी ज़्यादा होती है और फिर उसके बाद में उसमें कुछ खाली स्पेस भी चाहिए होता है सो that तो वो स्टीम से इस तरीके से पक सके। लेकिन आपको क्या फ़र्क पड़ता है, आपने तो कह दिया और बनाएंगे कौन, बनाएंगे वही, और बाद में हिलाने कौन आएगा, मैडम। तो कुल मिला के ये है कि ये तो इतनी ईमानदार है नहीं, कम से कम ये कह सके कि ये ट्वेंटी के जी बिरयानी उन्होंने कैसे बनाई है। उनके जो दो दो तीन तीन जो हाउस हेल्प है ना, वो सारे सारा लगा कर भी वो ट्वेंटी के जी बिरयानी बनाएंगी और उसके बाद में वो उसको लेकर वहाँ पर जाएंगी। देखने वाली बात यह है कि उसमें भी वो न्याय कर पाएंगी, जस्टिफाई कर पाएंगी, या फिर उसका जो बेनिफिट उन्हें चाहिए वो बेनिफिट उन्हें मिलेगा नहीं मिलेगा, वो हमें तो लगता है कि बिल्कुल नहीं मिलने वाला। जनाब और मैडम दोनों ही एक ही प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए लगे हुए हैं, और वो भी ऐसे प्रोडक्ट को जो ये कहा जाता है कि आपके लिए पर्सनलाइज्ड प्रोडक्ट बनाकर देंगे। लेकिन पर्सनलाइज प्रोडक्ट की जो स्टोरी होती है ना, वो थोड़ी सी अलग ही होती है। इवन then चलिए हम उस पर बात नहीं करते क्योंकि वो बेसिकली प्रोडक्ट के लिए हो जाएगा कि प्रोडक्ट कैसा है क्या है, और हमारा वो एरिया भी नहीं है। लेकिन देखने वाली बात यह है कि दोनों के दोनों एक ही तरीके से बात कर रहे हैं, वो बात दूसरी है। उसके बाद में हेयर स्पा पे भी जाएंगे, बाकी चीज़ें भी करेंगे। अभी हो सकता है कि एक दो और हेयर प्रोडक्ट के बारे में भी बात करें, क्योंकि मैडम ने तो करी थी ना, इसी की नहीं, इससे पहले किसी और प्रोडक्ट की बात करी थी हेयर के लिए, और जनाब ने भी करी थी। यहाँ तक कि वो एक खाने वाले जो मेडिसिन होती है वो उनका भी प्रमोट किया था कि उसकी वजह से जो हेयर जो है ना आपके बेटर रहेंगे, नरिशिंग रहेंगे। अच्छा, मैडम भी जो है ना पीछे नहीं है, मतलब कोई बात अगर मारनी हो जनाब के ऊपर और उनकी एक तरह से बेइज्जती सी करनी हो तो कम नहीं है। अब जब फर्स्ट परफॉर्मेंस में जो मार्क्स कम आए तो उसके ऊपर कहती हैं कि फर्स्ट परफॉर्मेंस और इतना कम आए, और और एक बार फिर वहीं उसी स्टेज पे आके खड़े हो गए जो जहाँ से कि मैडम ने भी जब अपना सफ़र शुरू किया था और फर्स्ट परफॉर्मेंस था उसी में ही वो ब्लैंक हो गई थी। तो इस तरीके से वो उन्होंने भी अपनी ये बात मार दी कि अगर मैं ऐसा हो गया था तो अब तुम्हारे साथ क्या हुआ। तो मतलब बेइज्जती करने में ज़रा भी कसर नहीं छोड़ती। फिर उसके बाद में कहती हैं नहीं नहीं नहीं, ये रात भर सोए नहीं, इन्हें इतनी टेंशन हुई और इनको जब तक ये था कि जब तक मेरी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं हो जाएगी मेरे को अच्छा नहीं लगेगा। और कुछ साल पहले वाला सीन एकदम जो सामने आ गया। अब वो जनाब भी वो कहते हैं कि नहीं नहीं, मेरे को तो जो है इसका जो सपना क्रिएट करना था, मुझे लगा कि यार मेरे इतने कम नंबर आ गए तो ये क्या हुआ। अच्छा, जो मैडम जो है ना सबको शिक्षाएं देती रहती है ना, सबको बताती रहती हैं क्या करना है क्या नहीं करना है। जब जनाब का परफॉर्मेंस देखने के लिए घर में सारे लोग इकट्ठे हुए और वो परफॉर्मेंस जो है वहाँ पे लाइव चल रहा था, टीवी के ऊपर, तो तब जो है बच्चे को गोद में लेके बैठी हुई हैं, लेकिन बच्चे को नैपी के अलावा कोई चीज़ पहनाई हुई नहीं है। ये वही मैडम है जो सबको हर तरह से शिक्षा देती हैं और अपने आप को बहुत कल्चर्ड और ये सब दिखाई देती हैं। एक बच्चा जो कि चार से पाँच महीने का है, उसको आप वहाँ पे लेके बैठे हुए हो, शूट भी कर रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, घर पे कैसे रखते होगे पता लग गया ना वो आपको। ये बेसिकली वो सैंपल होते हैं जो कि घर पे जो चलता रहता है वो कई बार किसी तरीके से सामने आ जाते हैं। तो ये हैं हमारी सुपर वुमेन मैडम, जो भी बेसिकली teaching भी सुपर करती हैं और फिर करके भी जो दिखाती हैं वो उससे भी सुपर डुपर हिट दिखाती हैं। 85 इंच का जो टीवी लिया था ड्राइंग रूम में रखने के लिए, वो तो इसलिए लिया था ना कि फैमिली के सारे मेंबर आराम से बैठकर वहाँ पे एक साथ देख सकें। फिर ये वाली परफॉर्मेंस जो है ऐसे क्यों देखी जा रही थी? बाकी लोगों को क्या बैन किया हुआ है आप लोगों ने आना? तो यही दिखाई देता है कि ये बोलने के लिए कुछ और है और करने के लिए कुछ वही रहेगा जो कि आज तक चलता रहा है। जनाब के लिए नीचे से पोहे की एक प्लेट आई। अब उसके बाद में कहते हैं हाँ यार बड़ा अच्छा लग रहा है ये, तो कहती हैं अच्छा ये अच्छा है, ये है, है ऐसा, तो कहती है कि तुम भी ले लो। तो मैडम जो फटाफट मना करती है नहीं नहीं नहीं, मतलब कुल मिला के कहना तो यही चाहती है कि यार मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं आया जो ये लेके आई हैं और मैं खाना नहीं चाहती। लेकिन वो ना कह के कहते नहीं नहीं तुम ही ले लो। ऐसा कभी होता है कि कोई चीज़ आए और अच्छी हो तो कहते हैं हाँ ठीक है थोड़ा सा मेरे लिए निकाल दो या या फिर मैं इसी में खा लूँगी। कुछ भी ऐसा नहीं कहा। कुल मिला के ये साफ साफ एक तरह से मना कर दिया कि मुझे नहीं खाना, मुझे ये पसंद नहीं है। अब आप घर पे कभी भी देखेंगे ना मैडम को कोई भी व्लॉग बनाएंगी तो सर पे दुपट्टा रहेगा, ये सब रहेगा, लेकिन जैसे ही वो वहाँ से बाहर निकलती हैं ना तो फिर जीन्स और ये सब चीज़ें ये सब चीज़ें चलती हैं, तब सर से जो दुपट्टा बिल्कुल गायब हो जाता है, फिर चाहे साथ में कोई भी चल रहा हो कोई भी नहीं चल रहा हो। तो कुल मिला के ये है कि आप ऑडियंस के लिए, व्यूअर्स के लिए ये सब चीज़ें घर में क्योंकि व्लॉग बनाती हैं ज़्यादा से ज़्यादा, तो वहाँ ये सब चीज़ें करके दिखाती हैं। वैसे आपको इन सब चीज़ों का बिल्कुल भी ना तो है ना आप करती हैं, बस दिखाने की कोशिश करती हैं कि हाँ मैं भी ये सब करती हूँ। तो चलिए देखते हैं कि बिरयानी कितना रंग लाती है और कितना फ़ायदा होता है। ये पॉडकास्ट आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। खुश रहिए, अपने लोगों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।